Hello everyone, good morning. GK में आपने यंग वंस ऑफ एनिमल्स किया हुआ है। लायन के यंग वन को, माने लायन के बेबी को क्या बोलते हैं? It is called a cub. क अ ब कब। पीछे किसका साउंड आ रहा है? अ ब का साउंड आ रहा है। यू का साउंड होता है अ और बी का साउंड होता है ब। तो आज हमारा फर्स्ट साउंड है अ ब साउंड। दूसरा साउंड कौन सा है उसके लिए मैं कुछ आपको बता रही हूँ। आप सुबह सुबह मिल्क पीते हो और घर में जो बड़े लोग होते हैं वो लोग चाय पीते हैं, दे ड्रिंक टी। टी किसमें लेते हैं वो लोग? कप एंड सॉसर में। तो मैंने फर्स्ट वर्ड क्या बोला? कप। क अ प कप। क अ प कप। पीछे किसका साउंड आ रहा है? अ प का साउंड आ रहा है। तो आज हमारा जो सेकेंड साउंड वर्ड है वॉवेल यू का, that is up. First of all we will read ab and up words from a phonic primer reader which are given on page number 2222. Look kids, these are the ab words and these are the up words. We will read it, then we will write it in your phonic primer activity cursive book, that is workbook number 2, which are given on page number 5 and 51. After writing it in the workbook, we will write them in the notebook. So be ready with all your books. Students, open page number 2222 of your phonic primer reader. Today, I am going to teach you how to read above words and upper words. अब कैसे बनता है अब? यू का साउंड होता है अ और बी का साउंड होता है ब, तो वो बन गया अब। चलो सबसे पहले हम लोग अब वर्ड्स रीड करते हैं। फर्स्ट अब वर्ड is क अ ब कब। क अ ब कब। कब क्या होता है? आपने यंग वंस ऑफ एनिमल सीखे हुए हैं ना, उसमें आता था ना, the young one of a lion is called a cub. Lion के बेबी को क्या बोलते हैं? क अ ब कब। नेक्स्ट is र अ ब रब। र अ ब रब। रब क्या होता है? रब के मैं यहाँ पे आपको टू मीनिंग्स एक्सप्लेन करूंगी। फर्स्ट मीनिंग ऐसा होता है, ऐसे हम लोग हैंड्स रब करते हैं, ऐसे हैंड्स वॉश करते हैं, तब ऐसे कैसे डेटॉल या फिर सोप से रब करके फिर वॉश करते हैं। एक का, एक रब का मीनिंग वो होता है और दूसरा रब होता है इरेज करना। जब आपसे कुछ गलती, अ, या आपसे या टीचर से कुछ गलती हो जाती है लिखते वक्त, तब हम उसको इरेज करते हैं तो उसको क्या बोलते हैं? Rubbing it. And the last अब वर्ड is ट अ ब टब। ट अ ब टब। टब माने आपको पिक्चर से पता चला ये एक बाथ टब है। बाथरूम में हम लोग पानी जिसमें भरते हैं या फिर बाथ टब्स होते हैं, उनको बोलते हैं ट अ ब tub. Now we will do upper words. U का साउंड अ और पी का साउंड प, उससे बनता है अ प। फर्स्ट अपर वर्ड is क अ प कप। क अ प कप। मैंने आपको समझाया ना, हम लोग टी किसमें सर्व करते हैं? कप एंड सॉसर में। हम्म, कप साइज में छोटा होता है और ऊपर हमने अगरवर्ड्स में मग पड़ा था, मग साइज में थोड़ा सा बड़ा होता है। Cup is along with saucer और मग अकेला होता है, अलोन होता है। चलो फिर है प अ प पप। प अ प पप। What is प अ प पप? डॉग का जो बेबी होता है या फिर छोटा वाला छोटा सा जो डॉग होता है उसको क्या बोलते हैं? पपी बोलते हैं, या उसको पपी के साथ साथ उसको और भी क्या बोल सकते हैं? प अ प पप। प अ प pup is a small dog. And last upper word is स अ प सप। स अ प सप। स अ प सप is a meaningless word, but you have to remember this for the rhyming words thing. Okay, now let's revise both the words. अब वर्ड्स रिवाइज करते हैं। क अब कब, लायंस बेबी। र अब रब, एक रब का मीनिंग होता है टू इरेज और दूसरा होता है रब करना। और फिर है ट अ ब टब। अपर वर्ड्स पे चलते हैं। क अ प कप, प अ प pup, a small dog, and स अ प sup, that is a meaningless word. Now let's write the words given in workbook for this. कौन से दिए गए हैं? सिर्फ अपर वर्ड्स दिए गए हैं, तो we will just write down the upper words. First word upper में दिया गया है क अ प कप। ट्रेस करते हैं सबसे पहले क अ प cup. Now we will write between the lines. क अ P cub. Next up word is P A P pup. A small dog, puppy. Puppy को क्या बोलते हैं? प अ प पप। प अ प पप। प अ प पप। ओके, अभी ये जो कप और पप वन वन टाइम जो लिखने बाकी है वो आप खुद लिखोगे। Now we will write अब and upper words in your notebook. First of all we will give the heading of अब words. A B words, W O R D S words. Okay, अभी स्केल लेके लाइंस ड्रॉ कर लो। One, two and three. First अब वर्ड is क अ ब कब। क अ ब कब। क अ ब कब। लायन के बेबी को क्या बोलते हैं? कब। नेक्स्ट अब वर्ड is र अ ब रब। र अ ब रब। र अ ब रब। फिर है ट अ ब टब। ट अ ब टब। ट अ ब tub. Students, you have to write the above words, that is k, b, cub, r, ab, rub and t, ab, tub in a standing line format on the whole page. Now come on the next page and again draw lines with the help of a scale. यहाँ पे हम लोग क्या लिखेंगे? अपर वर्ड्स लिखेंगे। अपर में भी थ्री वर्ड्स है तो लास्ट वाला ये ब्लैंक रहेगा। चलो ऊपर हेडिंग दो, Up words. W O R D S words. First up word is क अ प कप। फिर से लिखते हैं क अ प cup. Next up word is प अ प pup. A small dog or a young one of a dog is called a pup or a puppy. P A P pup. और लास्ट अप वर्ड है स अ प सप। स अ प सप। सप is a meaningless word, उसका कोई मीनिंग नहीं है, पर आप लोग इसको राइमिंग वर्ड में यूज़ कर सकते हो। जैसे आप अपर वर्ड स्टैंडिंग लाइन फॉर्मेट में ख़त्म करोगे, वैसे ही आपको अपर वर्ड्स भी you to write it in the standing line format on the whole page. Bye everyone, see you next time.